तेरा वचन मेरे पाँव के लिए दीपक है और मेरे मार्ग का उजियाला है। तेरा वचन मेरे पाँव के लिए दीपक है।
पहला पाठ लेवी ग्रंथ अध्याय तेरह पद संख्या एक से दो तथा पैंतालीस से छियालीस तक। प्रभु ने मूसा और हारून से ये कहा, यदि किसी मनुष्य के चमड़े पर सूजन, पपड़ी या फल दिखाई पड़े और चमड़े में कोढ़ हो जाने का डर हो, तो वह मनुष्य याजक हारून तथा उसके पुत्रों में से किसी याजक के पास लाया जाए। कोढ़ी फटे कपड़े पहन ले, उसके बाल बिखरे हुए हों, वह अपना मुंह ढककर अशुद्ध अशुद्ध चिल्लाता रहे। वह तब तक अशुद्ध होगा जब तक उसका रोग दूर न हो। वह अलग रहेगा और शिविर के बाहर निवास करेगा। यह प्रभु की वाणी है।
ईश्वर को धन्यवाद।
भजन अनुवाक्य। हे प्रभु, तू मेरा आश्रय है, तू मुझे मुक्ति के गीत गाने देता है। हे प्रभु, तू मेरा आश्रय है, तू मुझे मुक्ति के गीत गाने देता है। धन्य है वे जिसका अपराध क्षमा हुआ है, जिसका पाप मिट गया है। धन्य है वे जिसे ईश्वर दोषी नहीं मानता और जिसका मन निष्कपट है। अनुवाक्य।
हे प्रभु, तू मेरा आश्रय है, तू मुझे मुक्ति के गीत गाने देता है।
मैंने अपना अपराध स्वीकार किया, मैंने अपना दोष नहीं छिपाया। मैंने कहा, मैं प्रभु के सामने अपना अपराध स्वीकार करूंगा। तब तूने मेरा दोष मिटा दिया, तूने मेरा पाप क्षमा किया। अनुवाक्य।
हे प्रभु, तू मेरा आश्रय है, तू मुझे मुक्ति के गीत गाने देता है।
हे धर्मियों, प्रभु में आनंद मनाओ। हे प्रभु भक्तों, उल्लसित होकर आनंद के गीत गाओ। अनुवाक्य।
हे प्रभु, तू मेरा आश्रय है, तू मुझे मुक्ति के गीत गाने देता है। दूसरा पाठ कुरिन्थियों के नाम संत पौलुस का पहला पत्र, अध्याय दस, पद संख्या इकतीस, अध्याय ग्यारह, पद संख्या एक। आप लोग चाहे खाएं या पिएं, जहाँ जो कुछ भी करें सब ईश्वर की महिमा के लिए करें। किसी को ठोकर ना खिलाएं, ना यहूदियों को, ना यूनानियों को और ना ईश्वर की कलीसिया को। मैं भी अपने हित का नहीं बल्कि दूसरों के हित का ध्यान रखकर सब बातों में सबको प्रसन्न करने का प्रयत्न करता हूँ, जिससे वे मुक्ति प्राप्त कर सकें। आप लोग मेरा अनुसरण करें जिस तरह मैं मसीह का अनुसरण करता हूँ। ये प्रभु की वाणी है।
ईश्वर को धन्यवाद।
जय घोष हालेलुया। अनुवाक्य।
हालेलुया।
हे प्रभु बोल, तेरा दास सुन रहा है। तेरे ही शब्दों में अनंत जीवन का संदेश है। अनुवाक्य।
हालेलुया।
हालेलुया।
पवित्र सुसमाचार संत मार्कुस के अनुसार अध्याय एक पद संख्या चालीस से पैंतालीस। एक कोढ़ी यीशु के पास आया और घुटने टेक कर उनसे गिड़गिड़ाते हुए बोला, आप चाहें तो मुझे शुद्ध कर सकते हैं। यीशु को तरस आया। उन्होंने हाथ बढ़ाकर ये कहते हुए उसका स्पर्श किया, मैं यही चाहता हूँ, शुद्ध हो जाओ। उसी क्षण उसका कोढ़ दूर हुआ और शुद्ध हो गया। यीशु ने उसे यह कड़ी चेतावनी देते हुए तुरंत विदा किया, सावधान, किसी से कुछ ना कहो, जाकर अपने को याजकों को दिखाओ और अपने शुद्धिकरण के लिए मूसा द्वारा निर्धारित भेंट चढ़ाओ, जिससे तुम्हारा स्वास्थ्य लाभ प्रमाणित हो जाए। परंतु वह वहां से विदा होकर चारों ओर खुलकर इसकी चर्चा करने लगा। इससे यीशु के लिए प्रकट रूप से नगरों में जाना असंभव हो गया और वह निर्जन स्थानों में रहने लगे। फिर भी लोग चारों ओर से उनके पास आते थे। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है। ख्रीस्त की जय।